नमस्ते दोस्तों, आज हम ऐसी चटनी बनाएँगे जो दाल, चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। एकदम देसी तरीके से बनाएँगे, इस समय इसका सीज़न भी चल रहा है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए ढाई सौ ग्राम अमिया ले लिया है। ये ताज़ी अमिया है। इनको सबसे पहले तोड़ के धो लिया है। ये अपने ही पेड़ की अमिया है। अब इनको छील लेना है। इस तरह से चाकू से छील लेना है। ताज़ी अमिया की चटनी बहुत टेस्टी बनती है। देखिए कितने अच्छे से छिली जा रही हैं। अभी ये मुलायम है, इसलिए बहुत अच्छे से छिल जाती हैं और छीलने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और यह चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाने में भी बहुत आसान है। इसको हम सिलबट्टे पे बनाएँगे, आप लोग मिक्सर जार में भी बना सकते हैं। ऐसे ही सारी अमियों को छील लेना है और बीज निकाल देना है। ये चटनी एकदम सिंपल तरीके से बनती है, तब भी बहुत टेस्टी लगती है। अमिया ऐसी होती है कि सबको पसंद आती है और आम भी सबको पसंद आते हैं, इसलिए इसकी चटनी बहुत टेस्टी लगती है। और इस तरह से सारी अमिया काट लेना है और बीज निकालते जाना है। देखिए हमने सारी अमिया काट लिया है। अब धनिया ले लेते हैं, खड़ी धनिया है और लाल मिर्च और हरी मिर्च ले लेते हैं। तीखा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब नमक ले लेना है, ये देसी वाला नमक है। अब लहसुन डाल देना है और थोड़ा सा जीरा डाल देना है। अब पुदीना की पत्तियाँ ले लिया है, ये ताज़ा पुदीना है। अब सारी चीज़ें अच्छे से पीस लेना है। बहुत आसानी से पिस जाती है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। इसको मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन सिलबट्टे की चटनी बहुत टेस्टी बनती है। देखिए कितने आसानी से पिसी जा रही है। ऐसे ही मिक्स करते हुए पीसते जाना है और कितना अच्छा कलर आ रहा है। सब मिक्स करते हुए पीस के कितना अच्छा कलर आ रहा है। इस चटनी को खट्टी भी खा सकते हैं या फिर इसमें गुड़ चीनी मिला के भी खा सकते हैं, तब भी बहुत टेस्टी लगती है। अगर दाल चावल के साथ खा रहे हैं तो खट्टी चटनी खा सकते हैं, अगर खाली रोटी के साथ खा रहे हैं तो इस चटनी में गुड़ मिला के भी खा सकते हैं या फिर चीनी मिला के, बहुत टेस्टी लगती है। और पकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे ही मिक्स करके खाएँगे तो बहुत टेस्टी लगती है। देखिए लगभग पिस चुकी है, अभी थोड़ी सी है, महीन नहीं हुई है, इसलिए एक बार और पीस लेना है। और बहुत महीन नहीं पीसना है, दरदरी ही पीसना है, तभी टेस्टी बनती है ये चटनी। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है चटनी में, सारी चीज़ें मिक्स हो गई तो कितना अच्छा कलर लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है।
ऐसे भी रोटी पराठा के साथ खा सकते हैं। देखिए चटनी पिस गई है, अब इसको एक कटोरी में निकाल लेना है। देखिए कितनी अच्छी चटनी लग रही है। इसको स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हैं, ख़राब नहीं होती है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।